हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Massiveskill Mechanical में स्वागत है। आज के इस Vidio में मैं आप सभी लोगों को NMDC का मॉडल पेपर यानी कि 2021 में जो NMDC का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए मॉडल पेपर लेकर के आया हूं। और इस Vidio में मैं आप सभी लोगों के लिए top 20 important workshop technology के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन उसके आंसर लेकर के आया हूँ। ये हमारा Vidio का पार्ट 36 है, यानी कि मॉडल पेपर का 36 पार्ट है। इससे पहले हम मॉडल पेपर पे ही 35 Vidio ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो फिर मैं आपको Vidio शुरू करने से पहले बता दूं कि अगर आपको Vidio का फ्री में PDF चाहिए तो आप उसके लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर विजिट ज़रूर करिए। और ठीक है, तो आपको हर क्वेश्चन के साथ में डायग्राम भी रहेगा ताकि आपको समझने में क्वेश्चन ईजी हो, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है क्या कि जिंक डिफ्यूजन प्रोसेस। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है कि जिंक डिफ्यूजन प्रोसेस क्या होता है? गैल्वेनाइजिंग, एनोडाइजिंग, पार्केराइजिंग या शेरेडाइजिंग। तो जिंक डिफ्यूजन की जगह अगर जिंक कोटिंग रहता तो वो होता आपका गैल्वेनाइजिंग, यानी कि किसी भी मेटल के ऊपर में अगर आपको जिंक की परत चढ़ानी है तो उसको क्या बोलेंगे? गैल्वेनाइजिंग बोलेंगे। पर जिंक डिफ्यूजन प्रोसेस जो है वो आपका शेरेडाइजिंग होता है। तो option number D is a correct answer. ये आपका शेरेडाइजिंग का एग्जाम्पल है, कुछ इस तरह शेरेडाइजिंग दिखता है, ठीक है। आपको इस Vidio में जितने भी क्वेश्चन दिखेंगे आपने उसको कहीं ना कहीं ज़रूर देखा होगा, तो आप, आपको अगर क्वेश्चन पता है तो आप उसको एज अ रिवीजन भी ले सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 2 है कि the accuracy of micrometer calipers, यानी कि कैलिपर्स मतलब vernier calipers, dial indicators can be checked by feeler gauge, slip gauge, ring gauge या प्लग गेज। यानी कि अगर आपको micrometer, vernier caliper, dial indicator, इन सभी ये सारे इक्विपमेंट सही है कि नहीं है, अगर आपको ये चेक करना है तो आप किससे चेक करेंगे? तो उसके लिए आप यूज़ करेंगे स्लिप गेज का, ठीक है। तो option number B is the correct answer. Slip gauge क्या होता है? स्लिप गेज देखिए बॉक्स में इस तरह रहता है, पतला पतला एकदम लेयर रहता है, पतला पतला मशीन जैसा रहता है, और इसको ही स्लिप गेज बोलते हैं। ये स्लिप गेज बॉक्स है, एक बॉक्स में इसका पूरा का पूरा सेट रहता है स्लिप गेज का, ठीक है। तो अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि the type of file use for wood work, यानी कि लकड़ी पे काम करने के लिए कौन से फाइल का यूज़ करते हैं? Single cut file, double cut file, rasp cut file या एनी वन ऑफ दिस। तो type of file use for wood work is rasp cut, यानी कि option number C is a correct answer. Rasp cut कैसा दिखता है? देखिए बिल्कुल ऐसा ही दिखता है रैस्प कट। ये रैस्प कट फाइल है। इसमें क्या होता है कि यहाँ पे आप इसको पकड़ने के लिए एज अ हैंडल आप इसको यूज़ करते हैं यहाँ पे, और ये वाला जो एज है इधर में पूरा में इसके पूरे फाइंस लगे रहते हैं, ठीक है। यहाँ से लकड़ी के ऊपर इसको ऊपर नीचे घुमाया जाता है आगे पीछे करके, ठीक है। तो उससे इसकी फाइलिंग हो जाती है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 काफ़ी ज़्यादा सिंपल है कि taper provided on the pattern for its easy and clean withdraw from the mould is known and, यानी कि अगर किसी भी पैटर्न में जो हम टेपर प्रोवाइड करते हैं तो उस टेपर को क्या बोलते हैं, machining allowance, draft allowance, shrinkage allowance या डिस्टॉर्शन अलाउंस। तो कोई भी पैटर्न आराम से बिना डैमेज किए हुए, देखिए अगर इसमें आप टेपर नहीं देंगे तो इसके वॉल्स जो है वो इस तरह डैमेज हो जाएंगे, कुछ इस तरह बताया डायग्राम में मैंने। और अगर आप इसको टेपर दे देंगे तो ये कुछ इस तरह हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों केस लिया है, दोनों केस का आप समझ लीजिए। तो इस जो इस जो हम यहाँ पे टेपर दे रहे हैं उसको क्या बोलते हैं, ड्राफ्ट अलाउंस बोल रहे हैं, ठीक है। और ड्राफ्ट अलाउंस क्यों देते हैं, ताकि हम जो पैटर्न को ईजिली आपका मोल्ड में से बाहर निकाल सके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ आते हैं कि in arc welding the electric arc is produced between the work and the electrode by, यानी कि आर्क वेल्डिंग में जो इलेक्ट्रिक आर्क जो प्रोड्यूस होता है वो किसके बीच में होता है, वोल्टेज, फ्लो ऑफ करंट या कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस या ऑल ऑफ this. तो बहुत से लोग इसका right answer flow of current मार देते हैं, पर एक्चुअल में इसका राइट आंसर होगा कॉन्टैक्ट रेजिस्टेंस, ठीक है। तो option number C is a correct answer. अभी आर्क वेल्डिंग देखिए कुछ इस तरह होता है, ये वेल्डिंग मशीन है, ये आपका केबल्स यहाँ पे यूज़ होता है, एक पॉजिटिव रहता है एक नेगेटिव रहता है, और ये आपका इलेक्ट्रिक होल्डर है जिसको आपका जो वेल्डर रहता है वो हाथ पे पकड़ता है, ये इलेक्ट्रोड रॉड है और यहाँ पे इसका वेल्डिंग किया जा रहा है, ठीक है। तो ये आपका इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग हो गया, ठीक है। ये डायग्राम मैं लेके आया हूँ ताकि आपको समझने में ईजी हो। क्वेश्चन नंबर सिक्स काफ़ी ज़्यादा सिंपल है कि in centrifugal casting method core is made of sand, core is made of ferrous metal, core is made of non ferrous metal या नो कोर is used. तो सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग में क्या होता है, कोई भी कोर यूज़ नहीं करते हैं। अभी कोर जो है वो नॉर्मली यूज़ क्यों करते हैं, कोर हम इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हम कुछ स्पेशल उसके अंदर में कुछ शेप बना सके, पर चूंकि सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग में ऐसा कुछ भी बनाना पॉसिबल नहीं है क्योंकि ऑलरेडी जो आपका कास्टिंग होता है वो कंटिन्यूस रोटेट होते रहता है, ठीक है। इस वजह से कोर आप इसमें बीच में कहीं पर भी रख नहीं सकते, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि ड्राफ्ट और टेपर अलाउंस, जैसे कि अभी मैंने पहले बताया था कि ड्राफ्ट अलाउंस क्या होता है, वो कितना रखते हैं हम नॉर्मली, जनरली या normally one to two M M per metre, two to five M M per metre, five to ten M M per metre, ten to fifteen M M per metre. तो ये आपका ड्राफ्ट अलाउंस है, ये आप कितना रखते हैं, तो ये रखते हैं आपका one to two M M per metre, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट में आते हैं कि which of the following welding process use non consumable electrode, यानी कि कौन सी वेल्डिंग मेथड को नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड यूज करते हैं। टिग वेल्डिंग में, टिग मतलब tungsten inert gas arc welding, MIG welding यानी कि metal inert gas arc welding, या मैनुअल आर्क वेल्डिंग या सबमर्ज आर्क वेल्डिंग। तो नॉन कंज्यूमेबल अगर बोले तो वो होगा आपका टिग वेल्डिंग, ठीक है। वहीं अगर ये नॉन हट के ओनली कंज्यूमेबल रहे तो कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होता है वो आपका मिग वेल्डिंग यानी कि metal inert gas arc welding में जो आपका रॉड होता है वो कंज्यूमेबल होता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। ये आपका टिग वेल्डिंग का कुछ इस तरह का डायग्राम होता है, ठीक है। टिग में जो इनर्ट गैस होती है वो एज अ आर्गन यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आर्गन गैस चारों तरफ से लगा रहता है ताकि जो है बाहर से एटमॉस्फेरिक कोरोजन ना हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि in a bilateral system of tolerance the tolerance is allowed on one side of the actual size, one side of the nominal size, Both side of the actual size या both side of the nominal size. तो बाईलेटरल बोल रहा है मतलब दो, ठीक है। तो बाईलेटरल सिस्टम में टॉलरेंस जो है वो हमेशा एक ही साइड प्रोवाइड कर दिया जाता है, तो एक ही साइड इसके एक्चुअल में नहीं करके जबकि वो one side of the nominal size करते हैं, ठीक है। ये आपका टॉलरेंस यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है और लोग गलत कर देते हैं। क्वेश्चन क्या है कि in hot chamber die casting machine ferrous alloy with low melting temperature are casted, ferrous alloy with high melting temperature are casted, non ferrous alloy with low melting temperature are casted या non ferrous alloy with high melting temperature are casted. तो hot chamber die casting machine में क्या होता है, hot chamber die casting machine, पहली चीज़ तो आप ध्यान रख लीजिए कि फेरस के लिए कभी भी डाई कास्टिंग किया ही नहीं जाता है, क्योंकि फेरस में बहुत ही ज़्यादा हाई टेम्परेचर की ज़रूरत होती है, इसीलिए फेरस नहीं करते हैं डाई कास्टिंग में, ठीक है। हमेशा नॉन फेरस होता है। तो नॉन फेरस जो आपका हॉट केस में आपका लो मेल्टिंग टेम्परेचर, और अगर कोल्ड है तो उस केस में हाई मेल्टिंग टेम्परेचर, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, यानी कि hot chamber die casting machine में non ferrous alloy with low melting temperature are casted, ठीक है। अब डायग्राम कैसा होता है, अभी देखिए इसको हॉट चैम्बर डाई कास्टिंग को हॉट क्यों बोलते हैं, क्योंकि जो इसमें फर्नेस होता है या आपका जो जो आपका फर्नेस बोलो या बॉयलर बोलो, बॉयलर तो नहीं बोलेंगे, फर्नेस जो कि आपको मेटल को आपका बर्न करता है वो आपका इसी अंदर होता है, डाई के अंदर में ही होता है, ठीक है। इसीलिए इसको हॉट चैम्बर डाई कास्टिंग बोलते हैं, यानी कि चैम्बर के अंदर में ही हॉट रहता है, जबकि कोल्ड चैम्बर में ये बाहर की तरफ लगा रहता है। मेल्टिंग पॉट जो है वो इंटीग्रल पार्ट नहीं होता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एसएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से तो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है कि the chisel use for cutting keyway, यानी कि कीवेज काटने के लिए कौन सा चीज़ल का यूज़ किया जाता है, flat chisel, cap chisel, round nose chisel या डायमंड पॉइंटेड चीज़ल। तो जो चीज़ल जो है वो कटिंग वे, कटिंग की वे के लिए किया जाता है, वो किया जाता है आपका केप चीज़ल, यानी कि option number B is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि the temperature at which the new grains are formed in the metal is called, यानी कि ऐसा टेम्परेचर जिस पे नए ग्रेन्स जो है वो फॉर्म होते हैं वो कौन सा टेम्परेचर है, lower critical temperature, upper critical temperature, eutectic temperature या रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर। तो जो टेम्परेचर जिस पर न्यू ग्रेन्स जो फॉर्म होते हैं वो होता है आपका रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर। नॉर्मली जो रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर होता है वो कितना होता है, वो होता है आपका 723 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। इसके ऊपर आपका हॉट वर्किंग, इसके नीचे आपका कोल्ड वर्किंग, नॉर्मली ऐसा ही होता है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी कि in sheet metal blanking shear is on punches and dies so that, यानी कि शीट मेटल में हम शेयर प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, पंच और डाई में वो शेयर क्यों प्रोवाइड करते हैं, ताकि हम प्रेस लोड को रिड्यूस कर सकें, good cut edge is obtained, या warping of a sheet is minimised, या कट ब्लैंक आर स्ट्रेट. तो इन शीट मेटल ब्लैंकिंग में जो शेयर जो होता है वो प्रोवाइड करते हैं ताकि प्रेस के ऊपर जो लोड है वो उसको हम कम से कम कर सके, तो press load is reduced. Option number A is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि the algebraic difference between the Minimum limit and the basic size is called actual deviation, upper deviation, lower deviation या फंडामेंटल डेविएशन। तो मिनिमम लिमिट जब बोला है, मिनिमम मतलब लोअर डेविएशन, मिनिमम की जगह अगर मैक्सिमम लिमिट होता तो मतलब वो अपर डेविएशन, ठीक है। तो ये दोनों बेसिक आपको डिफरेंस पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 15 में आते हैं कि the temperature of oxy hydrogen flame is same as oxy acetylene flame, less than as oxy acetylene flame या more than as oxy acetylene flame. तो ऑक्सी हाइड्रोजन फ्लेम का पहले आपको टेम्परेचर पता होना चाहिए कि दोनों में होता कितना है। तो ऑक्सी हाइड्रोजन में जो टेम्परेचर जनरेट होता है वो होता है आपका 2400 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। अभी अगर ऑक्सी एसिटिलीन की बात करें तो वो होता है आपका 2300 डिग्री सेंटीग्रेड। तो अभी ज़्यादा कौन सा है, ये वाला ज़्यादा है, तो ऑक्सी हाइड्रोजन जो है वो लेस देन ऑक्सी एसिटिलीन हो गया, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है कि which of the following method can be used for manufacturing of 2 metre long seamless metallic tubes, drawing, extrusion, rolling, extrusion and rolling. तो 2 metre long seamless metallic tube जो बनाते हैं वो बनाते हैं आपका एक्सट्रूजन एंड रोलिंग से, ठीक है। अभी एक्सट्रूजन कैसा होता है आप देखिए, इधर है, ये एक्सट्रूजन का डायग्राम है, ठीक है। इसमें चारों साइड डाई लगा रहता है, ये प्लंजर है, ये जैसे जैसे प्रेस होता है यहाँ पे आपका हॉट मेटल रहता है, वो या तो आगे की तरफ निकलेगा अगर डायरेक्ट है तो, अगर इनडायरेक्ट है तो वो पिस्टन के साथ में ही पीछे की ओर निकल जाता है, ठीक है। और इससे सर लंबा सा ऐसा ट्यूब बनता है, ठीक है, ये सीमलेस ट्यूब होता है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 कि the fullers are used for finishing flat surfaces, for necking down a piece of work, for punching a hole या to finish the punched hole. तो fullers are used for necking down piece of work, तो option number B is a correct answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 है कि the cold chisel are made by drawing, rolling, piercing, forging. यानी कि जो कोल्ड चीजल होता है वो किसका बना हुआ, किससे बनाया जाता है, किससे बनता है, तो वो बनता है आपका फोर्जिंग से। तो option number D is a correct answer. अभी फोर्जिंग क्या होता है, देखिए फोर्जिंग में क्या है कि जो मेटल होता है उसको आप नॉर्मल टेम्परेचर पे गर्म करते हैं, उसके बाद में फोर्जिंग मतलब आप उस पर मैनुअल फोर्स लगाते हैं। फोर्स जो ज़रूरी नहीं कि मैनुअल हो, ये आपका मशीन से भी लगा सकते हैं, मशीन फोर्जिंग भी होता है। तो यहाँ पे नॉर्मली हैमर का यूज़ किया जाता है, इसको सेमी हीट करते हैं, फुल हीट करके मेल्ट नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये आपका फोर्जिंग हो गया। इसी से कोल्ड चीज़ल बनता है, ताकि कोल्ड चीज़ल फोर्जिंग करने से फ़ायदा ये है कि उसकी जो स्ट्रेंथ है वो ख़त्म नहीं होती है। नॉर्मली क्या है कि अगर आप उसको हॉट कर देंगे, बहुत ही ज़्यादा मेल्ट कर देंगे, मेल्टिंग पोजिशन में पहुंचा देंगे, तो ये जो अपना एक्चुअल स्ट्रेंथ है वो स्ट्रेंथ लॉस कर देगा। पर हॉट जब आप उसको फोर्जिंग करेंगे तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। इसीलिए हैमर को हमेशा फोर्जिंग करके ही बनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 19 है कि the property of sand due to which it involves a great amount of steam and other gases is called collapsibility, permeability, cohesiveness, adhesiveness. तो ऐसा जो प्रॉपर्टी सैंड का कौन सा है जिससे कि जो सैंड के अंदर में से जो गैसेज होती है वो आसानी के साथ बाहर निकल सकें, कि जो गैसेज जो है बाहर निकल रही है तो वो कौन सी प्रॉपर्टी है, तो उसको बोलते हैं परमिएबिलिटी। यानी कि अगर किसी भी सैंड की परमिएबिलिटी अच्छी है, मतलब वहाँ पे जो गैसेज जो रहेंगी वो इंट्रैप्ड गैसेज बाहर नहीं बाहर जल्दी निकल जाएंगी। अगर वो गैसेज बाहर नहीं निकलती है और सैंड के अंदर ही रह जाती है तो उससे क्या होगा, उससे जो है एक बड़ा डिफेक्ट पैदा हो सकता है। उस डिफेक्ट को क्या बोलते हैं, ब्लो होल्स। ठीक है, I hope you get it. ठीक है, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि the centrifugal casting method is use for casting articles of symmetrical shape about vertical axis, symmetrical shape about horizontal axis, irregular shape या नॉन फेरस मेटल ओनली। तो सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग मेथड में जो कास्टिंग यूज होता है वो होता है आपका, ये देखिए ये सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग है। अभी आप खुद ही इमेजिन करिए कि अगर आप इसको वर्टिकल कर देंगे, मान लीजिए कुछ इस तरह अगर आप इसको रोटेट करेंगे तो मेटल जो है वो पूरा नीचे की तरफ आ जाएगा, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, symmetrical shape about horizontal axis. इसका जो एक्सिस है वो कैसा है, हॉरिजॉन्टल है, है ना, वर्टिकल नहीं है ना। तो option number B is a correct answer. वहीं अगर आप इरेगुलर शेप की बात करें तो वो किस में करते हैं, उसके लिए आप इन्वेस्टमेंट कास्टिंग का यूज़ करते हैं। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है क्यू फॉर यू, यानी कि क्वेश्चन फॉर यू। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप मुझे नीचे कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर। क्वेश्चन क्या है कि the instrument which has all the features of try square bevel protector rule and scriber, यानी कि ऐसा इक्विपमेंट या ये इंस्ट्रूमेंट जिसमें सारे फीचर हो, ट्राई स्क्वायर के भी, बेवल प्रोटेक्टर का भी, रूलर का भी, ये स्क्राइबर का भी, तो उसको क्या बोलेंगे, outside micrometer, inside micrometer, depth gauge micrometer या कॉम्बिनेशन सेट। तो ये चार ऑप्शन है। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, ये वीडियो ही काफ़ी ज़्यादा सिंपल लगा होगा आपको अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो, क्योंकि क्वेश्चन मैंने बहुत ही ईजी लेवल पे लिए थे। ठीक है, तो अगर आप NMDC का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और, और आगे आने वाली वीडियोस के लिए तो बिल्कुल भी कर लीजिए, ताकि आप वीडियो बिल्कुल भी मिस ना करें। वीडियो को चैनल लाइक करें, शेयर करें।